गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pm kisan samman nidhi yojna पे जो वर्क चल रहा था, जिसमें आप ई के वाई सी अपना नहीं कंप्लीट कर पाते थे, जहीं भी आप जाते थे फिंगर से अपडेट करवाने के लिए, वहाँ पे आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता था। और यहाँ पे जो लास्ट डेट इसका निकल के आया है, आप लोगों को पता होगा कि 31 मई तक इनका लास्ट डेट दिया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि आपको 31 मई से पहले पहले आपको अपना pm kisan samman nidhi yojna का ई के वाई सी करवा लेना है। अगर आप नहीं करवाते हैं तो फिर आप pm kisan samman nidhi yojna के मिल रहे हैं उनसे आप वंचित हो सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज के इस वीडियो में जो न्यू अपडेट आया उस अपडेट के माध्यम से हम आपको अपने mobile से pm kisan samman nidhi yojna का ई के वाई सी करने के लिए बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और दोस्तों चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे pm kisan samman nidhi yojna के होम पेज पे आ चुके हैं और पेज पे आने के बाद आपको स्लाइड अप करते जाना है, नीचे आना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो करता है। यहाँ पे आप ऑप्शन शो में देख सकते हैं ई के वाई सी न्यू का ऑप्शन फिर से लाइव कर दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है और इसे टैब कर देना है। जैसे ही आप इस पे टैब करेंगे तो ये आपको इसका वेबसाइट थोड़ा स्लो चलता है pm kisan samman nidhi yojna का, तो कभी-कभी खुलने में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम भी आ सकता है। तो आपको क्या करना है, क्लिक करके वेट कर लेना है और आपके सामने इसका नया पोर्टल ओपन हो जाए। अब दोस्तों इसके माध्यम से जो आप के वाई सी करेंगे, इसका नया पोर्टल जो लाइव किया गया उसमें थोड़ा सर्वर प्रॉब्लम चलता है, क्योंकि दोस्तों हम आप लोगों को बता दें 31 तक लास्ट डेट है, जिसके वजह से थोड़ा बहुत प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। और आपको हम बता दें यहाँ पे 2-3 बार क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे। पहुँचने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो करेगा, जिसमें आपको यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन दिया गया। अब आपको क्या करना है, अपना आधार नंबर यहाँ पे फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। सर्च वाला ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड से जो भी डाटा आपका जुड़ा होगा वो आपको यहाँ पे शो कर देगा। अगर आप किसी भी कस्टमर का ऐड कर रहे हैं जिसका यहाँ पे pm kisan samman nidhi yojna में नाम नहीं है तो फिर यहाँ पे उनका सर्च नहीं लेगा। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद आपसे यहाँ पे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसको आपको टैब कर लेना है। करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आपको यहाँ पे मैसेज चला जाएगा और मैसेज जाने के बाद आप इसे सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों के आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं इनवैलिड ओटीपी तो आ जाएगा, लेकिन आपको यहाँ पे इनवैलिड ओटीपी का ऑप्शन शो करेगा। अब यहाँ पे आपको ये प्रॉब्लम क्यों देखने को मिलेगा, हो सकता है किसी किसी में आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर लिंक होगा लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाएगा इनवैलिड ओटीपी का, तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं इंटर पीएम किसान ओटीपी, जो आप यहाँ पे नंबर दिए रहेंगे उस पर आपको ये ओटीपी गया। अब उनके बाद आधार रजिस्टर्ड मोबाइल ओटीपी।
आपको यहाँ पे मांगा जा रहा है। उनके बाद आप सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन के लिए क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका ऑथेंटिकेशन पूरा हो जाएगा। उनके बाद आपका ये KYC कंप्लीट सक्सेसफुली हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को ये सबसे सुनहरा मौका है। आप लोग अगर आधार कार्ड पे आपका मोबाइल नंबर ऐड है तो आप जल्द से जल्द KYC अपना कंप्लीट कर लीजिए और pm kisan samman nidhi yojna के लाभ से वंचित होने से बचे। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप लोगों को नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय।